तो नमस्कार, मैं हूं विनोद कुमार, आप देख रहे हैं The Ground News. जैसे कि आपने डॉक्टर सारिका को सुना अभी, और हम उनका कर रहे हैं इंटरव्यू इलेक्शन को लेकर। बातचीत तो होगी इलेक्शन पे ही, लेकिन इसमें इन्होंने एक मुद्दा उठा दिया सबसे पहले, वो है बिजली की कटौती। इस पे भी चर्चा होगी। लेकिन सबसे पहले सारिका जी बात करेंगे, अभी raj babbar जी का नॉमिनेशन हुआ था जिसमें aamaadmiparty और congress के सभी कार्यकर्ता अपने जोर शोर से लगे हुए थे, लेकिन आप वहाँ पे भी अपने स्पीच के दौरान भी और पूरे कार्यक्रम के दौरान लगभग चार से पाँच घंटे के बीच aamaadmiparty के झंडा उठाए रखी अपने भाषण के दौरान भी, आखिर ऐसा क्यों?
ऐसा है जब तो क्या मैं चार घंटे और नहीं उठा सकती? उस दिन मुझे लगा कि थोड़ी सी aamaadmiparty की विजिबिलिटी प्रिंट में कम थी तो हमें ज़रूरी लगा कि हम झंडा उठाएं। और आ, क्या होता है कि अभी भी मुझे किसी का मैसेज आया कि आपने congress ज्वाइन कर लिया। जो साधारण लोग हैं उनको INDIAlliance और गठबंधन का मीनिंग नहीं समझ आ रहा, तो मैं आपको बता दूं मैं aamaadmiparty से हूं और आगे भी रहूंगी। लेकिन इस समय इंडिया गठबंधन बना है, aamaadmiparty और congress ने मिलकर बनाया है ताकि हम तानाशाही को रोक सकें, ताकि हम संविधान को मारने वाले लोगों को से को अवगत करा सकें कि भाई अब आपका समय ख़त्म हो गया है, तानाशाही का टाइम अब ख़त्म हो गया है, अब झोला उठा के जाने का समय आ गया है। इसीलिए INDIAlliance बना है जो तानाशाही को रोकने के लिए, भाजपा सरकार को रोकने के लिए, तीसरी बार आप गलती ना कर बैठे उसके लिए एक हमने एक बुलंद एक ऑल्टरनेटिव दिया है, क्योंकि आज तक आप कहते थे कि ऑल्टरनेटिव नहीं है, अब एक विकल्प सामने आ गया है, ऑपोजिशन मजबूत हो गया है और aamaadmiparty और इंडिया का जो congress का अलायंस बन चुका है। पूरे हरियाणा में दस सीटें हैं, उसमें से एक aamaadmiparty Kurukshetra में लड़ रही है, जहां congress पार्टी पूरी तरह सुशील गुप्ता जी का सहयोग कर रही है जो aamaadmiparty से हैं। उसी तरह नौ की नौ सीट जो congress को मिली है वहां पर, जिसमें से एक गुड़गांव से है, यहाँ raj babbar जी कॉन्टेस्ट कर रहे हैं, यहाँ congress के सिंबल पे लड़ेंगे और aamaadmiparty पूरे दल बल से उनका सहयोग कर रही है। और ये गठबंधन सिर्फ एक मकसद से बना है कि देश को बचाने की ज़रूरत है, लोकतंत्र को बचाने की ज़रूरत है और तानाशाही को हटाने की ज़रूरत है। एक मत होके हम इस पर आए हैं, अपने आपसी डिफरेंसेस छोड़ के आए हैं कि देश सबसे पहले है, पार्टियां बाद में हैं।
जी बिल्कुल, काफ़ी समय तक यहाँ से congress अपनी उम्मीदवार की घोषणा नहीं कर पा रही थी, लेकिन अंततः एक मजबूत उम्मीदवार माना जा रहा है जो raj babbar जी को उन्होंने ऐलान किया उनका नाम, और ग्राउंड स्तर पे congress की जो संगठन है उतना मजबूत नहीं दिख रहा था। तो क्या लगता है raj babbar जी के मैदान में आने से क्या बदला है?
raj babbar जी जो हैं बहुत ही प्रमुख चेहरा हैं, यूपी के अध्यक्ष रह चुके हैं, पांच बार संसद रह चुके हैं, तीन बार लोकसभा से, दो बार राज्यसभा से, और बहुत ही सुलझे हुए आदमी हैं। उनके आने से बहुत अच्छी ऊर्जा मिली है। और गुड़गांव में सडनली जो एक लग रहा था कि एक एक तरफा इलेक्शन होने वाला है और जो जो करंट हमारे सांसद हैं, जो 20 साल से जिन्होंने आज तक कोई काम नहीं किया, आज तक किसी के सुख दुख में ना शामिल हुए, आज तक गुड़गांव की समस्याओं में उन्होंने ज़रा भी कंट्रीब्यूशन नहीं किया, चाहे वो अहीर रेजिमेंट की बात हो, चाहे हमारे हॉस्पिटल की बात हो, चाहे कचरा प्रबंधन की बात हो, चाहे अरावली को बचाने की बात हो, आज तक सांसद ने कुछ भी नहीं किया। मंत्री होने के बाद, केंद्रीय मंत्री होने के बाद उन्होंने गुड़गांव की सुध नहीं ली, मेट्रो आज तक उन्होंने चलाई नहीं, सिविल हॉस्पिटल पाँच साल से टूटा रहा, उन्होंने हमारे क्षेत्र के लिए जीरो कंट्रीब्यूशन किया है। और आज तक सिर्फ वो जाति का कार्ड लेके निकलते रहे, चुनाव के टाइम में जी अपनी जाति दिखा दिया, मेरे को वोट करो। मुझे लगता है गुड़गांव के लोग अब परेशान हो चुके हैं, अब जाति धर्म और नफरत से ऊपर उठ के वोट करेंगे, मुद्दों पे वोट करेंगे, काम पे। अब सबको दिख रहा है कि एक अच्छा विकल्प के रूप में आए हैं। raj babbar जी बहुत फेमस है, अभिनेता रह चुके हैं, पांच बार सांसद रह चुके हैं, एक गंभीर आदमी है, जो मुझे जितना मैं दो तीन दिन में जानी हूँ उनके जो भाषणों से ऐसा लगता है कि वो बहुत अच्छे कैंडिडेट रहेंगे गुड़गांव के लिए, बहुत अच्छा काम भी करेंगे। और कल जिस तरह शीतला कॉलोनी में और मदनपुरी में जिस तरह उन्होंने लोगों को एड्रेस किया, वो कोई नेता नहीं बन के निकल रहे, वो भाई बन के, बेटा बन के निकल रहे हैं। और ऐसा ही आदमी गुड़गांव को चाहिए जो हमारा काम करवा सके, जो हमारी पीड़ा समझ सके, जो पाँच हज़ार करोड़ एमसीजी का आ रहा है, निगम का आ रहा है, वो कहाँ जा रहा है, उसको इस करप्शन को रोकने के लिए, हमारे गुड़गांव को साफ करने के लिए, हमारी मेट्रो बनाने के लिए हमें ऐसा सांसद चाहिए जो हमारा काम करे।
काम करें जी बिल्कुल। सो raj babbar जी एक मजबूत उम्मीदवार है और उनके आने से एक नई ऊर्जा मिली है और जो यहाँ के मूलभूत सुविधा है और जो समस्या है उनको लेकर जनता के बीच में ये जा रही हैं। और इनका कहना है कि अब पुराने सांसद को बदलकर raj babbar जी को जिताना चाहिए। कैमरा पर्सन गोल्डी के साथ Vinod Kumar, the ground news, Gurugram.